This is the case between Bhawoo Jivaji versus Mulji Dayal, जो कि हुआ था 1888 में। आइए इस केस के बारे में जानते हैं।
So what are the facts of this case? इस केस में क्या होता है, एक पुलिस कांस्टेबल को सुबह सुबह एक आदमी दिखता है, ठीक है, और उस आदमी के पास थ्री पीसेज ऑफ क्लोथ्स होते हैं, ठीक है। He suspected the clothes to be stolen. Constable को लगता है ये कपड़े चोरी के हैं and therefore question the man. उस आदमी से क्वेश्चन पूछता है कि भैया ये कपड़े किसके हैं, सुबह सुबह कहाँ ले जा रहे हो, वट एवर ये सब, ठीक है। और मैन कुछ भी आंसर करने से मना कर देता है और कपड़ों को छूने से भी मना कर देता है एंड वो मैन कोऑपरेट नहीं करता पुलिस के साथ, ठीक है। इस वजह से कांस्टेबल अरेस्ट कर लेता है उस आदमी को, ठीक है, और लगभग चार घंटे तक कस्टडी में रखता है उसको, ठीक है। एंड उसके बाद पता चलता है कि the clothes are not stolen, वो चोरी के कपड़े नहीं हैं, ठीक है। देयरफॉर उसके बाद ही प्रोसिक्यूटेड द कांस्टेबल, वो आदमी केस फाइल कर देता है कांस्टेबल के ऊपर for wrongful restraint and confinement, ठीक है, ज़बरदस्ती कैद में रखने के लिए बिना बात के, ठीक है। इस वजह से केस फाइल कर देता है कांस्टेबल के ऊपर। What is the issue in this case? इस केस में क्या इशू है? एक पर्सन को अरेस्ट कर लिया जाता है एज अ थीफ, जबकि उसके पास कोई भी स्टोलन प्रॉपर्टी नहीं है, ठीक है। अब कोर्ट को देखना है कि ये रॉन्गफुल रिस्ट्रेंट एंड कन्फाइनमेंट है या नहीं है, और कांस्टेबल को इसके लिए लायबल ठहराना सही है कि नहीं है, ठीक है। So what was held in this case? Court क्या कहती है? कोर्ट ये कहती है कि the constable in good faith, उसने जो करा वो Good faith में करा, ठीक है, एंड उसे लग रहा था कि वो स्टोलन प्रॉपर्टी है और वो लीगली justified है उस पर्सन को डिटेन करने में, उस पर्सन को कस्टडी में डालने के लिए। वो सही काम कर रहा है, उसे ही लग रहा था, राइट। एंड वो क्वेश्चंस पूछ रहा था मैन से, बल्कि मैन ही, वो वो आदमी ही कोऑपरेट नहीं कर रहा था उस कांस्टेबल के साथ। ये दिखाता है कि वो Good faith में था कांस्टेबल, क्योंकि उसने उस आदमी को सीधा ही अंदर नहीं डाल दिया। उस, उसको जो शक हुआ उसने उस शक को कंफर्म करना चाहा आदमी से क्वेश्चंस पूछ के। So that shows that the constable was in good faith, right. And जो सस्पेक्टेड प्रॉपर्टी थी, राइट, वो स्टोलन थी, that was a mistake of fact. उसने कोई कानूनन जुर्म नहीं करा है, उसने सिर्फ भूल करी है, जो स्टोलन प्रॉपर्टी नहीं थी उसको स्टोलन समझ लिया, and that belief was in good faith. This is the main point here, right. And वो प्रोटेक्ट होगा under the section 79 of the IPC. Section 79 इसी चीज़ के लिए, बिल्कुल डायरेक्ट इसी चीज़ के लिए हिट करता है।
कि कोई पर्सन अगर Good faith में है और उसे लग रहा है कि वो लीगली justified है करने में चीज़, राइट, सो वो प्रोटेक्ट हो जाएगा अंडर मिस्टेक ऑफ फैक्ट। अगर कोई वो मिस्टेक कर देता है फैक्ट के बेस पे तो उसको प्रोटेक्शन मिला है Sec 79 में, right. So that's it, thank you for joining me in this video.